नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया। खबरों पर विस्तार से नजर डालेंगे, लेकिन आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं सुर्खियों के साथ। नमामि गंगे अभियान के तहत उत्तराखंड में छह बड़ी परियोजनाओं का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज करेंगे उद्घाटन। गंगा पर अपनी तरह के पहले संग्रहालय गंगा अवलोकन का भी करेंगे शुभारंभ। रोविंग डाउन द गंगा नामक पुस्तक का भी होगा विमोचन। नई रक्षा अधिग्रहण प्रक्रिया में घरेलू रक्षा उद्योग और मेक इन इंडिया को बढ़ावा देने के उपाय शामिल। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, आत्मनिर्भर भारत विजन के अनुरूप भारत को वैश्विक विनिर्माण केंद्र बनाना मकसद। रक्षा खरीद परिषद ने बाईस सौ नब्बे करोड़ रुपए के सैन्य साजो सामान की खरीद प्रस्तावों को दी मंजूरी। केरल, हरियाणा और पंजाब के बाद अब सभी राज्यों में न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान की खरीद शुरू। पंजाब और हरियाणा में सिर्फ अड़तालीस घंटे में एमएसपी पर खरीदा गया दस करोड़ तिरपन लाख रुपए का धान। 2020-21 के खरीद सत्र में तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना और हरियाणा के लिए तेरह लाख सतहत्तर हजार मीट्रिक टन दलहन और तिलहन की खरीद को भी मंजूरी। कोरोना महामारी से पैदा दिक्कतों और कारोबार सुगमता को बेहतर करने के लिए सरकार ने कंपनियों को दी राहत। इकतीस दिसंबर तक बढ़ाई गई कंपनीज फ्रेश स्टार्टअप स्कीम समेत कई योजनाओं की अवधि। कंपनी कानून के तहत शुल्क के सृजन या संशोधन से संबंधित फॉर्म जमा कराने की समय सीमा में भी छूट। और देश में कोरोना मरीजों की बड़ी संख्या में ठीक होने से रिकवरी का रुख लगातार उच्च स्तर पर बरकरार। बीते एक महीने में स्वस्थ होने वाले मरीजों की संख्या में सौ फीसदी की बढ़ोतरी। दुनिया भर में अब तक कोरोना से मौतों का आंकड़ा दस लाख पार। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहा, गरीब देशों को अधिकतम पांच डॉलर में उपलब्ध कराए जाएंगे कोरोना टेस्ट किट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नमामि गंगे मिशन के तहत उत्तराखंड में छह बड़ी परियोजनाओं का शुभारंभ करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय के मुताबिक परियोजनाओं में हरिद्वार के जगजीतपुर में अड़सठ एमएलडी के जलमल शोधन संयंत्र के निर्माण, 27 एमएलडी के मौजूदा जलमल शोधन संयंत्र का उन्नयन और हरिद्वार के सराय में 18 एमएलडी का जलमल शोधन संयंत्र का निर्माण शामिल है। प्रधानमंत्री गंगा से संबंधित प्रथम संग्रहालय गंगा अवलोकन का भी उद्घाटन करेंगे, जो इस नदी से जुड़ी संस्कृति, जैव विविधता और कायाकल्प गतिविधियों को प्रदर्शित करेगा। संग्रहालय हरिद्वार में चंडी घाट पर स्थित है। प्रधानमंत्री कार्यालय ने कहा कि इस अवसर पर गंगा से जुड़ी एक किताब का विमोचन किया जाएगा, जो कि राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन और भारतीय वन्यजीव संस्थान ने प्रकाशित की। साथ ही ऋषिकेश के लक्कड़घाट पर 26 एमएलडी के जलमल शोधन संयंत्र का उद्घाटन किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चोरपानी में 5 एमएलडी के एक और एक एमएलडी के दो, साथ ही बद्रीनाथ में शून्य दशमलव शून्य एक एमएलडी के एक जलमल शोधन संयंत्र का उद्घाटन करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय ने कहा कि मोदी जल जीवन मिशन के लोगों और ग्राम पंचायतों के लिए मार्गदर्शिका और मिशन के तहत पानी समितियों का भी उद्घाटन किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व आपूर्ति श्रृंखला की किसी एक देश पर निर्भरता से सावधान किया है। वो डेनमार्क की राज प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन से वर्चुअल माध्यम से मुलाकात कर रहे थे। दोनों नेताओं ने दुनिया में बहुपक्षीय सहयोग की जरूरत पर बल दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोविड 19 से पैदा हुई स्थिति का सामना करने के लिए दुनिया भर के देशों को एक साथ आना होगा।
के तहत
वर्चुअल माध्यम से हो रहे सम्मेलनों की श्रृंखला में सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डेनमार्क की प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन के साथ मुलाकात की। प्रधानमंत्री ने डेनिश प्रधानमंत्री को विवाह की शुभकामनाएँ दी और उन्हें भारत आने के लिए आमंत्रित किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुपक्षीयवाद पर बल देते हुए कहा कि विश्व आपूर्ति श्रृंखला में एक देश पर निर्भरता के अंजाम को दुनिया ने देख लिया है और अब वक्त आ गया है कि इस श्रृंखला का विविधीकरण यानी डाइवर्सिफिकेशन किया जाए।
कोविड 19 ने दिखाया है कि ग्लोबल सप्लाई चेन्स का किसी भी सिंगल सोर्स पर अत्यधिक निर्भर होना कितना रिस्की होता है। हम जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर सप्लाई चेन को डाइवर्सिफाई करना और रेजिलियंस के लिए काम कर रहे हैं। अन्य लाइक माइंडेड देश भी इस प्रयत्न में जुड़ सकते हैं। 2009
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत जापान और ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर एक विस्तृत आपूर्ति श्रृंखला के निर्माण में कार्यरत है। उन्होंने कहा कि आत्मनिर्भर भारत भी इसी दिशा में एक कदम है।
इस महामारी के दौरान भारत की फार्मा उत्पादन क्षमताएँ पूरे विश्व के लिए उपयोगी रही है। हम यही प्रयास वैक्सीन के क्षेत्र में भी कर रहे हैं। हमारे आत्मनिर्भर भारत अभियान का भी यही प्रयास है कि प्रमुख आर्थिक क्षेत्रों में भारत की क्षमताएँ बढ़े और वे विश्व के भी काम आए। इस अभियान के तहत हम ऑलराउंड रिफॉर्म्स पर जोर दे रहे हैं।
प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन ने भारत और डेनमार्क के 400 साल पुराने रिश्तों का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि भारत और डेनमार्क के बीच सहयोग केवल कोविड 19 जैसी चुनौतियों के लिए ही नहीं, बल्कि जलवायु परिवर्तन जैसी दूसरी वैश्विक चुनौतियों से निपटने के लिए भी जरूरी होगा। दोनों देशों ने ग्रीन स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप पर भी हस्ताक्षर किए।
With India and Denmark joining hands together today, I am confident that we are able to overcome both the situation when it comes to COVID-19, but also when it comes to climate changes. And because of that, we are able in our cooperation to build a better future for our people. That India
इसके अलावा दोनों देश ऊर्जा और कौशल विकास के क्षेत्र में भी साथ मिलकर काम करने का रोड मैप बनाएंगे।
into when, when it comes to the climate changes. Let me also take this opportunity, of course, to express my
Akhilesh Suman, Rajya Sabha TV.
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि नई रक्षा खरीद प्रक्रिया डीएपी 2020 से मेक इन इंडिया के पहल के जरिए घरेलू उद्योग सशक्त बनेगा। उन्होंने कहा कि ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत विजन के अनुरूप है और इसका उद्देश्य भारत को वैश्विक विनिर्माण केंद्र बनाना है। नई रक्षा खरीद प्रक्रिया को जारी करते हुए उन्होंने कहा कि संबंधित पक्ष व्यापक सुझावों और टिप्पणियों को शामिल करने के बाद ये प्रक्रिया तैयार की गई है। रक्षा मंत्री ने कहा कि ऑफसेट दिशा निर्देशों को भी संशोधित किया गया है। इनके तहत कलपुर्जों के बजाय रक्षा उत्पादों के विनिर्माताओं को वरीयता दी जाएगी। नई रक्षा खरीद प्रक्रिया में स्वदेशी उत्पादन बढ़ाने और भारत को शस्त्रों और सैन्य प्लेटफॉर्म के वैश्विक विनिर्माण का केंद्र बनाने पर ध्यान दिया गया है। इसको लेकर आयात और निर्यात दोनों के लिए विनिर्माण केंद्र स्थापित करने के लिहाज से विदेशी प्रत्यक्ष निवेश को बढ़ावा देने के प्रावधान भी शामिल हैं। नई नीति में खरीद प्रस्तावों की मंजूरी में विलंब को कम करने के लिहाज से 500 करोड़ रुपए तक के सभी मामलों में आवश्यकता की स्वीकृति को एक ही स्तर पर सहमति देने का प्रावधान है।
रक्षा खरीद परिषद ने सशस्त्र बलों की ओर से करीब 22 अरब 90 करोड़ रुपए के विभिन्न उपकरणों और हथियारों की खरीद के प्रस्तावों को मंजूरी दी है। इनमें घरेलू उद्योग के साथ साथ विदेशी वेंडरों में दी जाने वाली खरीद के प्रस्ताव शामिल हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में डीएसी की बैठक में भारतीय कंपनियों से खरीद की श्रेणी के तहत static HF trans receiver set और स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन खरीदने को मंजूरी दी गई। इस खरीद पर लगभग पाँच अरब चालीस करोड़ रुपए खर्च होंगे। स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन की खरीद पर लगभग नौ अरब सत्तर करोड़ रुपए खर्च होंगे। इससे नौसेना और वायुसेना की मारक क्षमता बढ़ेगी। सेना की अग्रिम इकाई को मजबूत बनाने के लिए SIG, S A U R assault राइफलें खरीदने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी गई है। इन राइफलों की खरीद पर लगभग सात अरब अस्सी करोड़ रुपए खर्च होंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भारतीय सैन्य एकेडमी में दो अंडरपास का शिलान्यास किया। परियोजना पर 45 करोड़ रुपए की लागत आएगी और ये दो साल में पूरी हो जाएगी। बहुप्रतीक्षित परियोजना से एकेडमी के उत्तरी, दक्षिणी और मध्य परिसर आपस में जुड़ जाएंगे। राष्ट्रीय राजमार्ग बहत्तर से गुजरने के कारण परिसर में के एक भाग से दूसरे भाग में जाने में असुविधा होती है। अंडरपास से व्यस्त राजमार्ग पर यातायात में सुगमता होगी और आईएमए के कैडेट और कर्मियों को भी सुरक्षा मिलेगी। ये काम पूरा होने के बाद न सिर्फ सेना के लिए बल्कि आम लोगों के लिए भी एक बड़ी सौगात साबित होगा। गृह मंत्रालय ने इम्फाल, चेन्नई और रांची में राष्ट्रीय जांच एजेंसी की नई शाखाएं खोलने की मंजूरी दी है। एनआईए के एक अधिकारी के मुताबिक इस निर्णय से आतंकवाद रोधी जांच एजेंसी को संबंधित राज्यों में किसी भी उभरती हुई स्थिति को लेकर जल्दी प्रतिक्रिया देने में मदद मिलेगी। वहीं इससे आतंकवाद से जुड़े मामलों और राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े अन्य मामलों की जांच में एनआईए की क्षमता भी मजबूत होगी। वर्तमान में एनआईए के नई दिल्ली स्थित मुख्यालय में विशेष इकाइयों के अलावा गुवाहाटी, मुंबई, जम्मू, कोलकाता, हैदराबाद, कोची, लखनऊ, रायपुर और चंडीगढ़ में नौ शाखाएं शामिल हैं। केंद्र सरकार ने सोमवार को एनएससीएन के खापलांग गुट पर प्रतिबंध बढ़ाते हुए कहा है कि नगा उग्रवादी संगठन हिंसा, जबरन वसूली और अलगाववादी गतिविधियों में शामिल रहा है। गृह मंत्रालय ने कहा कि एनएससीएन के गैरकानूनी और हिंसक गतिविधियों में लिप्त रहने से और वह भारत सरकार और नागालैंड, मणिपुर तथा अरुणाचल प्रदेश की सरकारों की शक्तियों की अनदेखी कर रहा है और लोगों में आतंक और दहशत फैला रहा है। ये समूह उल्फा, मणिपुर के मितेई संगठनों जैसे अन्य गैरकानूनी संगठनों के साथ तालमेल बढ़ा रहा है और कारोबारियों, सरकारी अधिकारियों के साथ ही अन्य नागरिकों की फिरौती के लिए अपहरण तथा जबरन वसूली में लिप्त है।
वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ सोमवार को हुई बैठक में कई महत्वपूर्ण मामलों की समीक्षा की है। देश में अभी चौसठ विधानसभा सीट और एक लोकसभा सीट के लिए उपचुनाव होने हैं। चुनाव आयोग इन सीटों पर उपचुनाव कराने को लेकर आज एक बैठक करेगा। बैठक में उपचुनाव की तारीखों और अन्य मामलों पर फैसला लिया जा सकता है। इसके साथ ही आयोग उपचुनाव की तारीखों का ऐलान भी कर सकता है। इससे पहले आयोग ने इन सीटों पर चुनाव कराने को लेकर चुनाव अधिकारियों और संबंधित राज्यों के मुख्य सचिवों से उनकी राय मांगी थी। राज्यसभा के महासचिव देश दीपक वर्मा का कहना है कि हाल ही में संपन्न हुए संसद के मानसून सत्र के दौरान मुश्किल चुनौतियों के बावजूद सचिवालय ने शानदार कामकाज किया। Rajya Sabha TV के साथ खास बातचीत में उन्होंने कहा कि कोविड 19 को ध्यान में रखते हुए सचिवालय ने एक नए सामान्य जीवन के लिए बेहतरीन तरीके से कई समायोजन किए। आपको बता दें कि राज्यसभा के महासचिव ने यह भी बताया कि मानसून सत्र में भी पिछले तीन सत्रों की तरह उत्पादकता जो है वो बहुत अच्छी रही।
राज्यसभा के महासचिव देश दीपक वर्मा ने Rajya Sabha TV के साथ बातचीत में कहा कि कोरोना महामारी के दौरान बिना किसी अवकाश के दोनों सदनों की कार्यवाही का बारी बारी से संचालन चुनौतीपूर्ण था। उन्होंने बताया कि इस दौरान दोनों सदनों और पूरे संसद भवन परिसर को लगातार सैनिटाइज किया जा रहा था। संसदीय प्रक्रिया से जुड़े दस्तावेजों को संक्रमण मुक्त करने के लिए विशेष इंतजाम किए गए थे।
I would say it was very, very challenging and an experience of lifetime. Nothing of this sort has happened in uh, has been witnessed in the parliament by the parliamentarians, by the secretariat, by the security, by anyone who have been concerned with the parliament. So, totally new experience, very challenging, and I am happy that our officers could put up a show in which things passed off, at least from our perspective, without any interruptions and without any glitches. And thanks to the Honorable Chairman for not only for his guidance, for his kind words and his, uh, his, his leadership, his directions from time to time.
Rajya Sabha के महासचिव देश दीपक वर्मा ने बातचीत के दौरान बताया कि मानसून सत्र समेत पिछले कुछ सत्रों के दौरान कामकाज की रिकॉर्ड उत्पादकता जनता के प्रति बढ़ती जवाबदेही को दर्शाता है।
There was a productivity of 100.47% against the total time which was for the for the business was 38 hours and 30 minutes, and we actually worked for 38 hours 43 minutes. So, 3 hours and And about 30, 40 minutes, which were lost because of any problem or disruption, that was more than made up for by sitting late and uh, doing extra work, and therefore the productivity was 100.47%. And I am very glad to uh, share it with all of you all that this has been the trend for the last three sessions. The productivity has been very, very high, and if we include this session also, the productivity is around more than 99%. But later everybody got used to it, and everybody, including me and the chairman, we were sitting with the mask.
Rajya Sabha के महासचिव देश दीपक वर्मा ने कहा कि 14 सितंबर से 23 सितंबर तक चले मानसून सत्र के दौरान कई तय मानक प्रक्रियाओं का अच्छे से पालन किया गया।
That was one precaution which was returned.
संसद भवन परिसर में इस दौरान कोविड 19 से जुड़े हजारों परीक्षण किए गए।
And when the session is organized, we again
कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
और इसी के साथ यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। केरल, हरियाणा और पंजाब के बाद सभी राज्यों में न्यूनतम समर्थन मूल्य पर धान की खरीद सोमवार से शुरू हो गई। केरल में 21 सितंबर 2020 जबकि पंजाब और हरियाणा में 26 सितंबर 2020 से जारी खरीद की अवधि में कोई बदलाव नहीं होगा। इससे किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर अपनी उपज को बेचने की तत्काल सुविधा प्राप्त होगी। पंजाब और हरियाणा में 2020-21 के दौरान धान की खरीद 26 सितंबर 2020 से शुरू हुई और सिर्फ 48 घंटे में 10 करोड़ तिरपन लाख रुपए का धान एमएसपी पर खरीदा गया। साथ ही 2020-21 के खरीफ सत्र में तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना और हरियाणा के लिए तेरह लाख सतहत्तर हजार मीट्रिक टन दलहन और तिलहन की खरीद को भी मंजूरी दी गई। 2020-21 के फसल सत्र के लिए कपास की खरीद 1 अक्टूबर 2020 से शुरू होगी। कोविड 19 की वजह से पैदा अड़चनों के बीच कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने कंपनीज फ्रेश स्टार्ट स्कीम और एलएलपी निपटान योजना की अवधि को बढ़ाकर 31 दिसंबर तक कर दिया है। इसके अलावा कंपनियों को असाधारण आम बैठक और बोर्ड बैठक इस साल के अंत तक वीडियो कॉन्फ्रेंस या इसी तरह के अन्य माध्यमों से करने की अनुमति दी गई है। इसके साथ ही कंपनी कानून 2013 के तहत शुल्क के सृजन या संशोधन से संबंधित फॉर्म जमा कराने की समय सीमा में छूट दी गई है। स्वतंत्र निदेशकों के लिए डेटा बैंक पर खुद का पंजीकरण कराने के समय को भी बढ़ाया गया है। पहले ये सभी समय सीमाएं 30 सितंबर को समाप्त हो रही थी। कोविड 19 महामारी की वजह से पैदा हुई दिक्कतों तथा कारोबार सुगमता की स्थिति को बेहतर करने के लिए कदम उठाया गया है।
देश में कोरोना संक्रमण के बयासी हजार एक सौ सत्तर नए मामले सामने आने के बाद से देश में कोरोना संक्रमितों की जो कुल संख्या है वो 60 लाख के पार पहुंच चुकी है। हालांकि राहत की बात यह है कि कोरोना से ठीक हुए मामलों की कुल संख्या भी 50 लाख के पार है। <clears throat> बीते एक महीने में स्वस्थ होने वाले मरीजों की जो संख्या है उसमें 100% की बढ़ोतरी हुई है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के बयासी हजार एक सौ सत्तर नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही देश में कोरोना के कुल संक्रमित मरीजों की संख्या साठ लाख चौहत्तर हजार सात सौ तीन हो गई है, जबकि चौहत्तर हजार से ज्यादा लोगों के संक्रमित होने के साथ देश में ठीक हो चुके लोगों की संख्या बढ़कर 50 लाख से अधिक हो गई है। देश में कोरोना वायरस बीमारी के नौ लाख बासठ हजार छह सौ चालीस मरीजों का इलाज चल रहा है, जो कुल मामलों का पंद्रह दशमलव पचासी प्रतिशत है। पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस से एक हजार उनतालीस लोगों की मौत हुई है, जिसके बाद देश में कोविड नाइन्टीन से मरने वालों की कुल तादाद पंचानवे हजार पाँच सौ बयालीस हो गई है। देश में मरीजों के ठीक होने की दर बयासी दशमलव अट्ठावन फीसदी तक पहुंच गई है और मृत्यु दर घटकर एक दशमलव पाँच सात प्रतिशत रह गई है। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के मुताबिक देश में अब तक करीब सात करोड़ बीस लाख नमूनों की जांच हो चुकी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bharat समेत विदेशों में कोविड 19 के लिए वैक्सीन के विकास से जुड़ी जानकारी अब आप वेब पोर्टल पर हासिल कर सकते हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोविड 19 के लिए आईसीएमआर के वैक्सीन वेब पोर्टल और राष्ट्रीय क्लिनिकल रजिस्ट्री का कल शुभारंभ किया। राष्ट्रीय कोविड 19 क्लिनिकल रजिस्ट्री भारत में नैदानिक और प्रयोगशाला जांच, उपचार, प्रबंधन, नवाचार और अस्पताल में भर्ती कोविड रोगियों के परिणामों के बारे में आंकड़े जुटाएगी। डॉक्टर हर्षवर्धन ने इसके उद्घाटन के मौके पर कहा कि कोविड 19 के लिए वैक्सीन के बारे में जानने के लिए लोग बहुत उत्सुक हैं। उन्होंने कहा कि वैक्सीन के विकास के बारे में सभी जानकारी पारदर्शी तरीके से दी जानी चाहिए।
कोविड वैक्सीन के कंटेक्स्ट में एक पोर्टल को आज स्थापित किया गया है, जहां देश के लोग उस पोर्टल पर जाकर कोविड वैक्सीन से जुड़ी हुई सारी रिसर्च और उससे जुड़ी हुई जो भी डेवलपमेंट्स हैं, उससे जुड़े हुए जो भी क्लिनिकल ट्रायल्स हैं, उसके जुड़े हुए जो भी आने की संभावनाएं हैं वैक्सीन के डेवलप होने की, इस सब की जानकारियां प्राप्त कर पाएंगे। कोविड नाइन्टीन की भी और दूसरी भी जो वैक्सीन्स देश के अंदर उपलब्ध हैं, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम में दी जाती हैं, ये सब जानकारियां वहाँ पे मिलेंगी।
दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की संख्या तीन करोड़ से ज्यादा पहुंच गई है और मरने वालों का आंकड़ा जो है वो दस लाख को पार कर गया है। और इसी बीच WHO के महानिदेशक टेड्रोस अदनोम ने कहा कि कोरोना वायरस के लिए करीब 12 करोड़ रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट निम्न और मध्यम आय वर्ग वाले गरीब देशों की को अधिकतम पाँच डॉलर प्रति यूनिट पर उपलब्ध कराए जाएंगे। WHO के महानिदेशक ने कहा है कि कोरोना टेस्ट किट निर्माता एबॉट और एसडी बायोसेंसर ने Bill and Melinda Gates Foundation के साथ मिलकर 12 करोड़ नए कोविड की जांच में अत्यधिक पोर्टेबल और आसानी से उपयोग किए जाने वाले रैपिड टेस्ट छह महीने में उपलब्ध कराने पर सहमति व्यक्त की है। वार्षिक स्वास्थ्य सम्मेलन फिकी हील 2020 आज से 1 अक्टूबर के बीच आयोजित होने जा रहा है। वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर आयोजित इस कार्यक्रम की थीम कोविड के बाद स्वास्थ्य सेवा एक नई शुरुआत है। कार्यक्रम का उद्घाटन उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू करेंगे और इसमें स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के साथ स्वास्थ्य सेवाओं से जुड़ी कई हस्तियां शामिल होंगी। कार्यक्रम का आप Rajya Sabha TV पर आज शाम पाँच बजे से सीधा प्रसारण देख सकते हैं। सरकार ने चीन से औषधि क्षेत्र के कच्चे माल सेफ्ट्रियाक्सोन सोडियम स्टेराइल की कथित डंपिंग की जांच शुरू कर दी है। नेक्टर लाइफ साइंसेस और स्टेराइल इंडिया ने इस संबंध में वाणिज्य मंत्रालय की जांच इकाई व्यापार राहत महानिदेशालय डीजीटीआर के समक्ष शिकायत की है। घरेलू विनिर्माताओं ने इस मामले की जांच की मांग की है। शिकायत करने वालों का ये कहना है कि चीन से डंप माल के आयात के कारण घरेलू उद्योग को नुकसान हो रहा है। उन्होंने इस तरह के आयात पर डंपिंग रोधी शुल्क लगाने का अनुरोध किया। महानिदेशालय चीन से उत्पाद के संबंध में डंपिंग के आरोपों की वास्तविकता, ऐसे उत्पादों की मात्रा और दुष्प्रभाव को तय करेगा। अगर उत्पाद की डंपिंग का पता चला तो डंपिंग रोधी शुल्क की राशि की सिफारिश की जाएगी। डीजीटीआर इस तरह के शुल्क की सिफारिश करता है, लेकिन इसे लागू वित्त मंत्रालय करता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में डंपिंग उसे कहते हैं जब कोई देश या कंपनी घरेलू बाजार में उस उत्पाद की कीमत से कम मूल्य पर आयात करता है। और भारतीय रेलवे ने यूजर डिपो मॉड्यूल यूडीएम की शुरुआत की है। इस मॉड्यूल से मैनुअल वर्किंग डिजिटल वर्किंग में तब्दील हो जाएगा, जिससे सभी हितधारकों के साथ लेन देन एवं ऑनलाइन सूचनाओं के आदान प्रदान में तेजी आएगी। ये यूजर डिपो समेत संपूर्ण आपूर्ति श्रृंखला में डिजिटलीकरण को सुनिश्चित करेगा। इस प्रणाली को जल्द ही भारतीय रेलवे के सभी क्षेत्रों में लागू किया जाएगा।
स्टोर डिपो तक रेलवे की आपूर्ति श्रृंखला का पहले ही डिजिटलीकरण किया जा चुका है। हालाँकि यूजर के स्तर पर गतिविधियाँ मैनुअल रूप से ही की जा रही हैं। इस प्रणाली के द्वारा विकसित परिसंपत्ति प्रबंधन के अलावा अर्थव्यवस्था, दक्षता और पारदर्शिता में सुगमता आएगी। कोल ब्लॉक नीलामी की वर्तमान चरण में 38 कोयला खदानों के संबंध में संभावित निविदाकर्ताओं द्वारा दो सौ अठहत्तर निविदा दस्तावेज खरीदे गए हैं। नामित प्राधिकरण आज दोपहर दो बजे तक बोलियों से संबंधित दस्तावेज प्राप्त करेंगे और बोली प्रक्रिया 30 सितंबर को सुबह 10 बजे शुरू होगी। उत्तर प्रदेश सरकार ने केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के अधीन पेयजल और स्वच्छता विभाग द्वारा शुरू किए गए गरीब कल्याण रोजगार अभियान में आठ पुरस्कार हासिल किए हैं। राज्य में गंदगी मुक्त भारत योजना के क्रियान्वयन में भी दूसरा स्थान प्राप्त किया है। जल शक्ति राज्य मंत्री 2 अक्टूबर को एक वर्चुअल समारोह में पुरस्कार देंगे। केंद्र सरकार ने श्रमिकों और कामगारों पर कोविड 19 के प्रभाव से निपटने के लिए गरीब कल्याण रोजगार अभियान शुरू किया था। ये योजना 20 जून को पचास हजार करोड़ रुपए के पैकेज से शुरू की गई थी। और असम एक बार फिर से बाढ़ से बेहाल है। यहाँ पर तेरह जिलों के लगभग तीन लाख से अधिक लोग बाढ़ से प्रभावित हैं। असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की ओर से जारी बाढ़ रिपोर्ट के अनुसार राज्य में इस वर्ष बाढ़ संबंधित घटनाओं में कुल 119 लोग मारे जा चुके हैं। पिछले कुछ दिनों से लगातार हो रही बारिश के बाद ब्रह्मपुत्र नदी और उसकी सहायक नदियों का जलस्तर बढ़ रहा है। बाढ़ के कारण धेमाजी, लखीमपुर, विश्वनाथ, कामरूप, मोरीगांव, होजाई, नगांव, माजुली, जोरहाट, शिवसागर, तिनसुकिया, डिब्रूगढ़ और पश्चिम कार्बी आंगलोंग जिले प्रभावित हुए। नगांव सर्वाधिक प्रभावित जिला है, जहां करीब दो लाख लोग बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। रिपोर्ट के अनुसार असम में तीन सौ नवासी गांव डूब गए हैं और तेरह हजार चार सौ तिरसठ हेक्टेयर भूमि पर फसलें बर्बाद हो गई हैं। और असम की पूर्व मुख्यमंत्री सैयदा अनवरा तैमूर का निधन हो गया। वो चौरासी बरस की थीं। अनवरा तैमूर असम की पहली महिला मुख्यमंत्री थीं। चार बार की विधायक अनवरा 6 दिसंबर 1980 से लेकर 30 जून 1981 तक असम के मुख्यमंत्री रहीं। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री समेत कई नेताओं ने उनके निधन पर शोक जताया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उनके निधन पर शोक जताते हुए कहा कि वो जमीनी स्तर पर लोगों की सेवा करने के लिए प्रतिबद्ध रहीं और असम के विकास में उल्लेखनीय योगदान दिया। असम की पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा की पूर्व सांसद सैयदा अनवरा तैमूर के निधन पर शोक जताते हुए उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा कि अपने लंबे सार्वजनिक जीवन में महिलाओं, दुर्बल वर्गों के उत्थान के लिए उनके प्रयासों को सदैव आदरपूर्वक याद किया जाएगा। उपराष्ट्रपति ने उनके परिवार के प्रति संवेदना जताई।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी अनवरा तैमूर के निधन पर शोक जताया, उनके परिवार के प्रति संवेदना प्रकट की। उन्होंने कहा कि असम के विकास के प्रति उनके योगदान को याद किया जाएगा। और टोक्यो ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेलों की मशाल रिले के मार्ग और कार्यक्रम में कोई बदलाव नहीं होगा। टोक्यो ओलंपिक के आयोजकों ने सोमवार को इसकी घोषणा की। आयोजकों ने पुनर्निर्धारित आउटलाइन जारी करते हुए बताया कि ओलंपिक मशाल रिले की शुरुआत 25 मार्च 2021 को फुकुशिमा प्रायद्वीप केजे विलेज ट्रेनिंग सेंटर से होगी और जापान के सभी सैंतालीस प्रांत से गुजरेगी। ओलंपिक मशाल को अपने सफर में 121 दिनों का समय लगेगा। और इन तमाम खबरों के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।